अपने स्किन को क्लीन, क्लियर, Glowing बनाना हर किसी का सपना होता है। सब लोग चाहते हैं कि उनकी स्किन बिना मेकअप के ऐसे ही इतनी अच्छी रहे कि मेकअप लगाने की ज़रूरत ही ना पड़े। और मैं आपको बताऊं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं, बहुत सारे इंग्रेडिएंट ऐसे हैं जो हमारे किचन में ही होते हैं, जो हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। लेकिन हमें ऐसा लगता है कि जब तक हमारा पैसा नहीं खर्च होगा तब तक हमें रिजल्ट नहीं मिलेगा। मैं आपको बताऊं, बहुत ही सिंपल सिंपल सी चीज़ें होती हैं और बहुत ही सस्ती चीज़ें होती हैं जो आपके किचन में होती हैं। अगर आप उनका रेगुलर बेसिस पे यूज़ करते हैं, आपकी स्किन पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म हो जाएगी। आपकी स्किन इतनी अच्छी हो जाएगी कि आपको मेकअप लगाने की भी ज़रूरत नहीं होगी। आपकी स्किन वैसे ही इतना ग्लो करेगी, रेडिएट करेगी कि पूछिए मत। आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा फेस मास्क लेके आई हूँ जो आपकी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करता है, साथ ही साथ आपकी स्किन में मॉइस्चर को होल्ड करके रखता है, जिससे कि आपकी स्किन का मॉइस्चर लॉस नहीं होता, आपकी स्किन ग्लो करती रहती है। स्किन में जो सेल्स हैं, टिश्यूज हैं, अगर उनमें कुछ डैमेज हुआ है तो ये जो रेमेडी है बहुत जल्दी रीजनरेशन का प्रोसेस करता है और आपकी स्किन को हील करता है, जिससे कि आपकी स्किन youthful भी होती है और Glowing भी होती है। नमस्कार, मैं हूं गरिमा और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। मैं इस तरीके की बहुत सारी हेयर केयर, स्किन केयर और हेल्दी हेल्दी डाइट से रिलेटेड वीडियो शेयर करती हूँ जो आपके बहुत काम की होती हैं। इस तरीके की बहुत सारी वीडियो देखने में अगर आपको इंटरेस्ट है तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी रेमेडीज़, मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक ज़रूर करिएगा, जहाँ जहाँ शेयर कर सकते हैं शेयर भी करिएगा। अब चलिए बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं।
इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ दो तरीके के ऐसे फेस मास्क शेयर करने वाली हूँ जो आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा youthful, Glowing और हेल्दी बनाने का काम करते हैं, दाग धब्बों को ख़त्म करते हैं, आपकी स्किन में मॉइस्चर को लॉक करते हैं, जिससे कि आपकी स्किन हमेशा Glowing बनी रहती है। इसके लिए जो पहला इंग्रेडिएंट आपको चाहिए वो है अच्छे से पका हुआ बनाना। इसको अच्छे से ग्रेट कर लीजिए कद्दूकस पे जितनी आपको ज़रूरत है, और जितना बचा है उसको खा जाइए, है ना। देखिए ये हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे मिनरल्स और विटामिन्स होते हैं जो हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करते हैं। विटामिन ए और विटामिन सी का ये बहुत ही अच्छा सोर्स है। विटामिन सी हमारी स्किन के लिए बहुत ज़रूरी होता है। अगर आप एक्सटर्नली अप्लाई करते हैं कोई भी ऐसी चीज़ जिसमें बहुत सारा विटामिन सी है तो भी आपकी स्किन को बहुत सारे फायदे मिलेंगे। साथ ही साथ इसको कंज्यूम भी करिएगा आप केले को डेली, तो आपको बहुत सारा फायदा मिलेगा। विटामिन ए हमारी स्किन में कोलेजन के प्रोडक्शन को इंक्रीज करता है, जिससे कि हमारी स्किन youthful होती है। इसके अंदर आपको एक चम्मच के बराबर या फिर आधा चम्मच के बराबर शहद ऐड करना है। शहद हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। इसके साथ मतलब पके हुए केले के साथ जब आप हनी कंबाइन करते हैं तो बहुत ही अच्छा फेस मास्क बन के तैयार होता है जो आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज करता है। अगर आपकी स्किन पे बहुत सारे पिंपल्स, एक्ने आ गए हैं तो ये उसको भी ख़त्म करता है, क्योंकि इन दोनों ही चीज़ों में बहुत सारा एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल प्रॉपर्टी होने के साथ साथ एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है, जो हमारी स्किन के पिंपल्स एक्ने को बहुत जल्दी ड्राई आउट कर देता है। अगर आपके चेहरे पे प्रीमेच्योर तरीके से बहुत सारे रिंकल्स, फाइन लाइंस आने लगे हैं तो ये रेमेडी आपके बहुत काम की है। इसे बनाना बहुत आसान है, इसे लगा के रखना बहुत आसान है, बहुत जल्दी ये ड्राई हो जाता है। मतलब आपको इसे बहुत लंबा नहीं छोड़ना, लेकिन 20 मिनट आप ज़रूर छोड़िएगा ताकि इसके अंदर जो भी मॉइस्चर है वो आपकी स्किन को मिल जाए। ये आपकी स्किन के लिए एक तरीके से खाना है जो आपकी स्किन को एक्स्ट्रा न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है, एक्स्ट्रा नरिशमेंट प्रोवाइड करता है। ये दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन आपके स्किन को यूथफुल बनाने में, glowing बनाने में कमाल का होता है। रिजल्ट आपको बहुत जल्दी देखने को मिलेगा। मतलब आपकी स्किन इतने अच्छे से मॉइस्चराइज हो जाएगी कि आपको क्रीम लगाने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप कुछ लगा भी रहे हैं तो कोशिश करिए कि जितना नेचुरल चीज़ें आप अपने स्किन पे अप्लाई कर सकते हैं उतना नेचुरल चीज़ अपने स्किन पे आप अप्लाई करिए। ये जो आप चीज़ देख रहे हैं ये कुछ और नहीं बल्कि ऑयल है जो स्पेशली स्किन के लिए मैंने बनाया है। इसमें ऐसे इंग्रेडिएंट मैंने डाले हैं जो आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छे होते हैं। इन सारी चीज़ों का कॉम्बिनेशन, मतलब कि जो मैंने फेस मास्क बनाया बताया वो और इसका कॉम्बिनेशन आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा यूथफुल बनाएगा। अब जो नेक्स्ट रेमेडी मैं शेयर करने वाली हूँ उसे बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि वो जो रेमेडी है आपकी स्किन को बिल्कुल भी ट्रांसपेरेंट बना देगी। पोर्स की जो विजिबिलिटी है एकदम ख़त्म हो जाएगी, आपकी स्किन हेल्दी और glowing होगी। इसके लिए सबसे पहले आप स्टील का एक बर्तन लीजिए, इसको गैस पे रख दीजिए। अब इसमें आपको दूध डालना है। दूध हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है, हमारी स्किन को डीपली मॉइस्चराइज करता है, कंडीशन करता है, हमारी स्किन के पोर्स की डीपली सफाई भी करता है और हमारी स्किन को यूथफुल बनाता है। जितने भी प्रीमेच्योर रिंकल्स, फाइन लाइंस होते हैं सारे ख़त्म हो जाते हैं। लैक्टिक एसिड होता है जो हमारी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा नेचुरल क्लींजर की तरह भी काम करता है। अगर आप दूध का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो प्लेन नॉर्मल वाटर भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। अब जो अगला इंग्रेडिएंट मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ आपकी स्किन के लिए मैजिक की तरह है और ये है हल्दी। लेकिन मैं यहाँ पे कोई नॉर्मल हल्दी, मसाले वाली हल्दी यूज़ नहीं कर रही हूँ। मैं यहाँ पे अम्बा हल्दी यूज़ कर रही हूँ जिसे कस्तूरी हल्दी भी बोलते हैं। आप नॉर्मल मसाले वाली हल्दी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जब आप मसाले वाली हल्दी यूज़ कर रहे हैं तो बहुत ही थोड़ा सा आपको इस्तेमाल करना है। मैंने यहाँ पे एक बहुत ही यूनिक तरीके के पाउडर का कॉम्बिनेशन इस्तेमाल किया है। बेसिकली ये दो पाउडर का कॉम्बिनेशन है। जो पहला पाउडर है वो है राइस फ्लावर, मतलब जो चावल होता है उसका आटा है, उसमें मैंने रोज़ पाउडर मिक्स किया हुआ है। रोज़ पाउडर और चावल का आटा, दोनों चीज़ें आपको इसमें डालना है। अब देखिए, चावल हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर आप चावल का रेगुलरली यूज़ करते हैं आपकी स्किन में पोर्स नज़र ही नहीं आएंगे। जब से मैं चावल का इस तरीके से यूज़ कर रही हूँ ना, मेरी स्किन पे पोर्स की विजिबिलिटी ना के बराबर हो गई है। ब्लैक एंड वाइट हेड बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है इसका इस्तेमाल करने से। ये बेसिकली क्या करता है कि जितने भी पोर्स में गंदगी छुपी होती है ना, उनको सक कर लेता है, जिससे कि आपके स्किन के पोर्स एकदम क्लीन एंड क्लियर हो जाते हैं, उनकी विजिबिलिटी भी कम हो जाती है।
आपने देखा होगा जब आपके चेहरे पे बहुत सारे पिंपल्स एक्ने आते हैं तो हमारे स्किन के पोर्स भी इनलार्ज हो जाते हैं। जब आपकी स्किन बहुत ही अच्छे से उनको खाना पानी मिल रहा होता है ना, आपकी स्किन को मॉइस्चराइज रहती है अच्छे से, तो आपकी स्किन पे पोर्स की विजिबिलिटी उतनी नहीं होती है। तो इसीलिए ये जो फेस मास्क बनके तैयार होगा आपकी स्किन के लिए मैजिक की तरह होगा, रिजल्ट आपको तुरंत ही दिखाई देगा। अभी मैंने इसको अच्छे से बॉयल कर लिया है, चावल अच्छे से कुक हो जाना चाहिए, फिर इसकी कंसिस्टेंसी एकदम अच्छी हो जाएगी। देख सकते हैं आप इसकी कंसिस्टेंसी बहुत अच्छी हो गई है। अब हम लोग इसे अपने फेस पे और नेक पे लगाएंगे और इसका जो रिजल्ट है ना वो अनदर लेवल का है। ये जो रेमेडीज़ हैं रेटिनॉल से भी ज़्यादा अच्छा काम करती हैं। यूज़ करके देखिए, आपको अपने स्किन पे सारे रिजल्ट मिलेंगे। मुझे कुछ इतना ज़्यादा एक्सप्लेन करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप यूज़ करेंगे तो आपको तुरंत रिजल्ट मिलेगा। अगर आप अपनी स्किन को glowing और हेल्दी बनाना चाहते हैं तो इन रेमेडीज़ का यूज़ ज़रूर करिएगा। देखिए विद टाइम हम लोगों की स्किन पे ना बहुत सारे ब्लैक हेड वाइट हेड भी आने लगते हैं। ऐसा तभी होता है जब आपकी स्किन के पोर्स अच्छे से साफ नहीं हो। कई बार नेचुरल रेमेडीज़ का यूज़ करने से आपकी स्किन के पोर्स साफ नहीं हो पाते। इसीलिए मैं आपको बोलूँगी कि अगर आपके चेहरे पे ब्लैक हेड वाइट हेड बहुत ज़्यादा हो गया है, स्पेशली नोज़ के पास, तो आप मार्केट से कोई भी फेस वॉश ज़रूर ले लीजिए। बेहतर होगा कि सैलिसिलिक एसिड बेस्ड कोई फेस वॉश हो तो ज़्यादा अच्छा होगा। उसको अपने फेस पे लगाइए, अच्छे से अपना फेस वॉश कर लीजिए, उसके बाद आप ये वाला फेस मास्क लगाइए, आपकी स्किन में गजब का निखार आएगा। आप इस फेस मास्क को यूज़ करिए। यूज़ करने के बाद इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में आके कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको क्या रिजल्ट मिला। मैं आप लोगों को 100% गारंटी के साथ बता सकती हूँ कि ये जो remedy है कमाल की है। दोनों ही remedy जो मैंने बताई ना, आपकी स्किन को youthful glowing हेल्दी बनाने में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। इस फेस मास्क को यूज़ करने के बाद आप लिटरली ग्लो देख सकते हैं मेरे फेस पे। ये आपकी स्किन को तुरंत बहुत ज़्यादा टाइट बना देता है और आपकी स्किन में एक चमक आ जाती है। आप जैसे देख सकते हैं मेरी स्किन पे ग्लो। तो ये remedy बहुत अच्छी लगती है मुझे। जब भी मुझे लगता है कि मेरी स्किन थोड़ी सी भी डल हो रही है, मैं इसी remedy को लगातार यूज़ करना शुरू कर देती हूँ और स्किन पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म हो जाती है सिर्फ 10 दिन में। 10 दिन लगातार आपको यूज़ करना होगा। अगर रेगुलरली आप इसे यूज़ करते रहते हैं ना तो आपकी स्किन पे रिंकल्स, फाइन लाइंस कम आएंगे, दाग धब्बे बहुत जल्दी खत्म हो जाएंगे। आपको कोई भी ट्रीटमेंट फेस पे लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपके चेहरे पे दाग धब्बे हैं, पिंपल्स एक्ने हैं, तो भी ये जो फेस मास्क है कमाल का काम करता है। अब देखिए हमारी डाइट बहुत इंपॉर्टेंट होती है, इसीलिए वीडियो को स्किप मत करिएगा। मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसी चीज़ें शेयर करने वाली हूँ जो आपके स्किन के लिए बहुत अच्छी होती हैं, इंटरनली आपको आपकी स्किन को हेल्दी बनाने में हेल्प करती हैं। तो आपको क्या करना है, एक चम्मच के बराबर आंवला पाउडर लेना है। आंवला के अंदर बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट होता है। उतना एंटीऑक्सीडेंट आपकी स्किन को youthful बनाने में बहुत ही मैजिक की तरह काम करता है। आंवला एंटी एजिंग की तरह काम करता है। इसे अगर आप कंज्यूम करते हैं रेगुलरली तो आपकी स्किन बहुत लंबे समय तक youthful और glowing बनी रहती है। इसके अंदर यूनिक तरीके का एंटीऑक्सीडेंट होता है, बहुत सारे विटामिन्स और बहुत सारे मिनरल्स होते हैं जो हमारी स्किन को यूथफुल बनाने में हेल्प करते हैं, क्योंकि ये कोलेजन के प्रोडक्शन को स्टिमुलेट करते हैं। इसको स्वीटन करने के लिए थोड़ा सा आप शहद इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से इसको इसमें पानी डाल के मिक्स कर लीजिए और इसे पी जाइए। अगर आप डेली एक महीने तक पियेंगे तो आपको विजिबल रिजल्ट मिलेगा। एक महीने के बाद आप पंद्रह दिन का गैप दे दीजिए, फिर उसके बाद फिर से इसे स्टार्ट कीजिए, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है। आप देखिएगा आपकी स्किन ट्रांसफॉर्म हो जाएगी। लेकिन जो चीज़ें थोड़ी सी कड़वी होती हैं वो आमतौर पे सारे लोग कंज्यूम नहीं कर पाते। स्पेशली आयुर्वेदिक हर्ब्स थोड़ी सी कड़वी तो होती हैं, लेकिन हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती हैं। अगर आपको कड़वी चीज़ें नहीं पसंद तो कोई बात नहीं, मैं आप लोगों के साथ आगे कुछ ऐसी चीज़ें भी शेयर करूँगी जो आपको खाने में बहुत अच्छी लगेंगी और आपके हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी हैं। आपकी स्किन को youthful glowing बनाने में ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी हैं जो आगे मैं शेयर करने वाली हूँ। अगर आप इसे डेली पी सकते हैं बहुत अच्छी बात है, आपको रिजल्ट तो मिलेगा ही, लेकिन हाँ टेस्ट में ये उतना अच्छा नहीं होता। तो आपको क्या करना है, जो नेक्स्ट चीज़ है उसमें है ऑरेंज और लेमन। लेमन और ऑरेंज दोनों में ही बहुत सारा विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट पाया जाता है जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो आप कोशिश करिए कि डेली एक कप के बराबर ऑरेंज जूस पी लिया करिए या फिर नींबू पानी पी लिया करिए।
मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे एक बहुत ही अच्छा सा चाय पत्ती का जेल शेयर किया है जो आपके बालों को ग्रो होने में, रिग्रो होने में हेल्प करता है। अगर आपने इस वीडियो को मिस कर दिया है तो यहाँ पे क्लिक करके अभी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। ये थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद है कि आपको अच्छी लगी होगी। इस तरीके की बहुत सारी वीडियो देखने में अगर आपको इंटरेस्ट है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा ताकि आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो जाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करिएगा। अब मिलते हैं अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।